बेहद स्वागत है जी सभी स्टूडेंट्स को। Australia से लेकर लगातार नई नई खबरें आ रही हैं और नई नई क्लैरिटी। आज हमारे साथ हैं मैम वीना गोयल। वीना गोयल जी को 28 साल का एक्सपीरियंस है। Navigators Overseas Solutions Private Limited 28 years में स्टार्ट हो गया है और आप बड़े इंपॉर्टेंट शो में आज हमारे साथ जुड़ेंगे। आज मैम वीना गोयल क्लियर करेंगे Australia से किन प्रोफाइल्स को वीजे मिल रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, उनकी अच्छी Profile है लेकिन GTE क्लियर नहीं हो रहा, refusal आ रहा है। लेकिन Australia किन प्रोफाइल्स को Visa दे रहा है, किन का GTE क्लियर हो रहा है, पूरी क्लैरिटी देंगे हमें मैम वीना गोयल। मैम आपका स्वागत है।
नमस्कार।
मैम मैं चाहूंगा कि पूरी क्लैरिटी दें कि किन किन प्रोफाइल्स को Visa मिल रहा है, स्टूडेंट्स क्या सोच के अप्लाई करें और किन कोर्सेज में अप्लाई करें।
जो लेटेस्ट ट्रेंड है Australia का वो थोड़ा टफ नज़र आ रहा है। अब टफ में क्या है कि जो स्टूडेंट्स की आइल्ट स्कोर बहुत अच्छा है, CBSE ICSE से पढ़े हुए हैं, not state board. हाँ, स्टेट बोर्ड जो पंजाब और हरियाणा के अलावा उनके एक्सेप्टेड हैं, लेकिन हमारी कोशिश है CBSE और ICSE वाले बच्चे मेडिकल, नॉन मेडिकल या जिनके सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, आर्ट्स में जिनका पेंटिंग या लैंग्वेज कोर्स है वो मत अप्लाई करें बिल्कुल भी, आपका टाइम वेस्ट होगा। आपके अगर सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, मेन फोर सब्जेक्ट्स जिसमें लैंग्वेज काउंट नहीं होती है या कोई भी ऐसा सब्जेक्ट है जो एक्स्ट्रा है वो काउंट नहीं होता है, मेन फोर सब्जेक्ट। मान लीजिए नॉन मेडिकल वाला है तो मैथ, इंग्लिश और फिजिक्स, केमिस्ट्री, जो ऐसे मतलब ऐसे मेन जो फोर सब्जेक्ट्स हैं उनमें मिनिमम जो परसेंटेज है वो सिक्सटी फाइव परसेंट होनी चाहिए या सिक्सटी परसेंट मिनिमम, ठीक है। और आइल्स सिक्स पॉइंट फाइव बैंड या सिक्स बैंड मिनिमम होना चाहिए, डिपेंड करता है university और college पे किस में जा रहे हैं। ये एकेडमिक हो गया। अब अगर ग्रेजुएशन वाला स्टूडेंट है तो वो six point five not less than six की रिक्वायरमेंट है आइल्ट स्कोर या पीटीई इक्विवेलेंट, टोफल भी उसी के इक्विवेलेंसी से चलेगा इनका। अगर आपका परसेंटेज की बात करें, सेक्शन वन टू थ्री तीन यूनिवर्सिटियों में डिवाइड किया गया है। किसी भी university की ये सिक्सटी परसेंट से कम लेते नहीं। अगर सेक्शन थ्री है तो सिक्सटी फाइव परसेंट, सेक्शन वन और टू है तो सिक्सटी परसेंट से कम नहीं ले रहे हैं। तो जो ग्रेजुएशन और अंडर ग्रेजुएशन, आप ये दोनों मान के चलिए कि इनको Profile बहुत अच्छा चाहिए।
अब अगर ग्रेजुएट बच्चा मास्टर्स में जा रहा है तो हम बात करेंगे अगर वो कहीं काम कर रहा है, उसका कोई गैप है, उसका genuine एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसका genuine एक्सपीरियंस के साथ जो कंपनीज अकाउंट में उसको सैलरी आनी चाहिए। ये नहीं कि उन्होंने कोई एक्सपीरियंस बनवा लिया कहीं से और वो सब नहीं चलेगा, बिल्कुल नहीं चलेगा इस समय जो माहौल, और वैसे भी नहीं बनाना चाहिए गलत documents, आप बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं बनाने चाहिए। फाइनेंशियल्स अगर आपके पुराने हैं या वन ईयर फीस दे के पंद्रह लाख जितने आपको living expenses three months old show करने हैं आपके, वो होने चाहिए। अगर बहुत अच्छा एक्स्ट्राऑर्डिनरी केस है कि जिसमें university अगर स्पाउस को लेने को तैयार है तो स्पाउस के साथ अप्लाई करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं जहां आपका गैप प्लस टू वाले स्टूडेंट का गैप बिल्कुल नहीं होना चाहिए, सब्जेक्ट चारों में आपकी परसेंटेज अच्छी होनी चाहिए, आइल्ट्स आपका अच्छा होना चाहिए, पेरेंट्स की इनकम मोर देन ट्वेल्व लाख इस टाइम देख रहे हैं, ठीक है। इन अब आपका जो फाइनेंशियल्स तो मैंने कहा वन ईयर का आप दे के और लिविंग एक्सपेंसेस आप थ्री मंथ्स ओल्ड शो कर सकते हैं या बैंक लोन शो कर सकते हैं। कोर्सेज भी अगर आप अच्छे लोगे, बिजनेस के अलावा अगर आप लेते हो कोई हेल्थ का कोर्स लेते हो, आईटी रिलेटेड अच्छे कोर्स लेते हो, साइबर सिक्योरिटी लो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लो, बिजनेस एनालिटिक लो, क्लाउड कंप्यूटिंग, उसमें Visa rejection के चांसेस बहुत कम है। आपकी university अच्छी हो, आपका कोर्स अच्छा हो, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट ठीक हो, आपका एकेडमिक रिकॉर्ड ठीक हो, तो आपका rejection के चांसेस नहीं है। मैं किसी भी ऐसे बच्चे को इस टाइम गाइड नहीं करूँगी कि जो इस टाइप के Profile हो। प्लीज़ Australia के लिए Profile में कोई कमी ना हो, फिर Visa चांसेस ना, नहीं तो बच्चे का बहुत लॉस होता है।
Thank you so much. So बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे साथ मैम वीना गोयल ने शेयर, शेयर की है कि किन प्रोफाइल्स को Australia Visa दे रहा है। आप पूरी क्लैरिटी से सुने, कोई और क्लैरिटी चाहिए तो इसी नंबर पे बात करें जो स्क्रीन पे दिया हुआ है। Thank you so much.
Thank you.